हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं आपका चनल श्रेय बजार विदायुष और आई एर्म एनर्जी आई पीओ के सेकिंड डे सब्सक्रिप्शन के बारे में इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले आज दूसरा दिन था और दूसरा दिन कैसा रहा कितना पैसा निकल कर आया ह एक question जो definitely सब मुझसे पूछ रहे हैं वो है GMP को लेकर तो GMP में गिरावट क्यों देखने को मिल रही है और सबसे important question basically IPO क्या पैसा नहीं बना पाएगा या पैसा बना भी पाएगा हम जानने वाले इस वीडियो के अंदर तो वीडियो को पुरा जरूर देखिएगा तो चलि आप इस IPO के अंदर आप पैसा लगा सकते हैं कंपनी का दूस्तों याद रखे का जो प्राइस बेंड है वो 505 रुपीज का है 505 रुपे का इसका प्राइस बेंड है लॉट साइस 29 शेर का है टोटल इशू साइस 545.40 कर उड़का है और यह पूरा का पूरा IPO जो है वो फ्र पर होगी क्योंकि एक मेइन बुड आई पियो बीएस और एनसी पर तो यह तो दीखिए एक ब्रीफ इंफॉर्मिशन है लेकिन हमाले इंपॉर्टन डेटा जो है वो है सब्सक्रिप्शन का पहले दिन कितना सब्सक्राइब हुआ उसके बाद आज दूसर दिन कैसा रहा चल की इंफ्लोई काडिगरी थी वो 0.38 ताम सब्सक्राइब हुई थी तो पहला दिन जो था वो बढ़िया था क्योंकि आई पियो फुली सब्सक्राइब होने में काम्याब हो गया था और 1.74 ताम यह आई पियो अगर पहले दिन में सब्सक्राइब हो रहा है तो यह अपने आ 1.07 ताम सब्सक्राइब कर दिया था और अब दूसरे दिन 1.18 किया है इसका मतलब यह है कि बेसिकली पैसा जो है वो आज कुछ खास क्यूआइबीस का नहीं आया है क्यूआइबीस आज की अक्टिविटी कुछ जादा नहीं थी लेकिन क्यूआइबीस से अभी तक कितना प बायर से कुल मिला के 729 करोड रुपीज अभी तक रिसीव हो चुके नॉन इंसिटिउशल बायर से इसमें जो बिग एचनाइज उन्मी तोड़ा 8.17 टाइम्स एंड स्मॉल इचनाइज के तरह 10.95 टाइम्स तो मेजरली जो पैसा है वो निकल कर तो जरूर आपको आ रहा है फ्रम बिग एचनाइज अल्मोस 436.49 करोड क्योंकि साइज उनका बड़ा होता है लेकिन स्मॉल इचनाइज से भी अगर आप देखेंगे तो इन टरम्स ऑफ टाइम्स स्मॉल इचनाइज जादा आपको अक्टिव देखने को मिलेंगे अल्मोस 11 गुना के आसपास स्मॉल इस इशो को बढ़ दिया है और एकजाक पैसा जो है वो 292 करोड रुपीज रेसीव हुआ है फ्रम स्मॉल इचनाइज तो आक्टिवली तो डिफिनिटली स्मॉल इचनाइज जादा दिख रहे है इसके बात दोस्तो आते है रीतेल काटेगरी तो रीतेल काटेगरी भी 4.37 स सब्सक्राइब हो गई है अब जरू काफी लोग पूछ सकते कि इतना जादा सब्सक्राइब क्यों नहीं हो रही है तो यह वह वाला इशू नहीं है दोस्तों जहां पे बहुत पैसा बनने वाला है दूसरी बात इस इशू का जो साइज है वो ठीक ठाक है और उसमें से भी 35% जो है वो retailers को मिला तो retail का portion बड़ा इस बार तो यह है कि हाँ 4.37 टाइम सब्सक्राइब हो है अप्लिकेशन वाइस तो अगर देखा जा तो अभी तक 3.52 टाइम अभी तक यह होता है कि जैसे 4.37 टाइम में इसमें काफी लोगों ने multiple applications लगाए होंगे तो वो multiple application बेसिकली ए एक के application में बाद में count हो जाता है तो उसमें जो application wise होता है इसमें 3.52 टाइम अभी तक यह सब्सक्राइब हो है वह अभी तक 817 करोड के आसपास receive हो चुका है retail काटेगरी से जो अच्छा है employee category एक मातर ऐसी category है जो अभी तक दोस्तों fully subscribe नहीं हो पाई है कुल मिलाकर 94% अभी तक employee category सब्सक्राइब हुई है कुल मिलाकर 10 करोड के आसपास receive हो है टोटल मिलाकर जो issue है वह 4.37 टाइम सब्सक्राइब होने में कामियाब हुआ है 4.37 टाइम सब्सक्राइब हुआ है यानि कुल मिलाकर 1683 करोड रुपीज रिसीव हुए है अभी तक कुल मिलाकर यहां पर सब काटेगरी को मिलाकर कल के मुकाबले आज ज्यादा पैसा निकल करा है इसमें कोई डाउट नहीं कि आज दोस्तों आक्टिविटी थी एचनाइस की क्योंकि कल एचनाइस ने मात्रे 2.61 लगाए था और आज 9.099 तक पहुँच चुके हैं रीटेल के टेगरी ने भी आज अच्छा कासा सब्सक्र लगाते हैं तो कल दोस्तों पैसा आमको देखने को मिलेगा क्योई बीस का क्योई बीस का पोर्शन कितना सब्सक्राइब होता है यह देखना काफी दिल्चस्प होगा मेरा अनुमान यह है कि 40-50 गुना तक जा सकता है क्योई बीका पोर्शन अगर उससे उपर जाता है तो कि बहुत बड़ी बात होगी मेरा मानना ही कि 40-50 गुना से जादा सब्सक्राइब नहीं होगा क्योई भी पोर्शन बट स्टिल कुछ भी नहीं कह सकते हैं कल का दिन किस तरह के सचाता है वो तमको कल ही पता चलेगा बट हाँ ओवरल जो पैसा होगा क्योई बीस से वो डिफ इसका पोशन भी आज अगर 9 गुना भर रहा है तो कल हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि यहां पर भी अच्छा सब्सक्राइब निकल कर आएगा रेचनाई का पोशन में 25-30 गुना भरने की पुरी-पुरी पॉसिबिलिटी है रीटेल मुझे लगता है कि साथ से 8 गुना क्या आज पर जाएगा और 8 गुना भर सकता है रीटेल तो 8 गुना भी कम नहीं है अब लेट सी होता क्या है कल बाकी यह है कि यह इस्यू अच्छा सब्सक्राइब होगा अच्छा पैसा रिसीव होगा इसको बाकी यह है कि लिस्टिंग कितनी कमाल करता है वो हमको पता चलेगा अब जो सबसे important question था कि grey market गिर क्यों है तो grey market अगर देखा जाए जो grey market है वो currently 10% से भी नीची आ गई है 50 रुपे के आसपस current grey market चल रही है so simple बात है कि देखे इस IPO के अंदर पैसा जो आपको उन्हें कल भी कहा था कि कोई ताबर तोड़ पैसा बनने नहीं वाला है मतलब अगर यहां पर आप पैसा लगा कर यह सोच रहे हैं कि मेरा पैसा 40-50 बन जाएगा सारी 40-50 बन जाएगा ऐसा नहीं होने वाला है यह जो इशू है इसके अंदर 10-15 परसेंट का ही जादे से मार्जिन आप लेकर चले और यह भी है कि अगर थोड़ा बहुत नीचे भी खुल जाए तो वह आप खुलने अलगा अगर हिम्मत रखते हैं तो भी वैसा लगाई है सिंपल बात है क्योंकि अब बाजार भी देखिए कि इस तरीके से भी ट्रेड कर रहा है आप सबको पता है बाजार के अंदर भी जो हालात है वो बहुत फेवरेबल नहीं है मार्केट से अगर आज देखेंगे तो आज भी गिरे थे कल भी गिरे थे यानि रेस्टे डे और यह लग भी नहीं रहा है कि बहुत बड़ी तेजी भी बाजार में आपको आटी भी नजर आएगी जब तक यह इसराइल और हमास का वाट चल रहा है क्रूड की टेजी है यह सब तक देखेंगे चीज़े थोड़ी सी खराब ही बिकास इसराइल और हमास की वाट से बाजार लगता है कि ग्री मार्केट में फॉल तो है और मुझह लगता है कि अल का सब्सक्रिप्शन देखने के पड़ कर आथ कि आप लोग उपॉइड कर रहे हैं क्या कर परसंट पंदरा परसंट या बीस परसंट यह मुझे कॉम्में डिक्षन में जरूर बताएगा अगर आपने अभी तक अप्लाई किया है या फिर आप अप्लाई करने की बारे में विचार कर रहे हैं तो इस वीडियो में इतना ही था वोपफिल्ली आपको वीडियो बढ़या झाल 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 झाल